हलो फ्रेंद्स, वेलकम टी स्रेस कॉर्नर और गुड मॉर्निंग टी आल अफ यू आज का विशे है कि हमको खाना के से खाना चाहिए रात के डिनर के बाद रात बर सोते रहते हैं हम यानि एक टाइप का फास्टिंग ही है उसके बाद हम सुभे उसको ब्रेक करना जरूरी है तब उस खाने को जो भी खाते हैं उसको हम ब्रेक फास्ट बोलते हैं मतलब रात भर का फास्टिंग को दिन में बंद करके फिर कुछ खाते हैं तो ब्रेक करके वो फास्टिंग ब्रेक करके जो खाते हैं उसमें हम अच्छे चीजे मतलब अड़ करना चाहिए जो भी सुबे खाते हैं वो हमारी ब्रेन के लिए और पुरा बोड़ी के लिए ही खाते हैं दिन बर अच्छे से रहने के लिए ही वो चीज खाते हैं तो अच्छे से खाना चाहिए उसमें सभी चीज आड़ करना चाहिए इसलिए सुबे बदाम खाओ, दूद पियो, फ्रूर्ट्स खाओ, सभी बोताते हैं ना कि सुबे जो उटके जो भी करते जो भी खाते हो हमारे श दूद लेते, कभी चाय लेते, बिना खाना खाके ही हम सुबे निकलते और दो पेर का खाना हमको हाफ पेट यानि आदा भरकर फिर वन बाई फोर तक मतलब आदा पेट में खाना, वन बाई फोर में पानी पीकर, त्री बाई फोर तक ही पेड भरकर बाकी खाली चोड़ना लेकिन हम दो पेर का खाना भर फूर खाते हैं, वो गलत बाद हैं, फिर उसके बाद रात का खाना भी कभी कबर हाना, हम इतना सारा खाते हैं कि दिन भर खाये नहीं, मैं एक ही टाइम खाता हूँ, क्या जरूरते रात भर ऐसे खाना खाकर फिर लेड जाते हैं, कोई इस भी खाना चाहिए पेड भरकर और दो पहर को भी आधा भरकर खाना चाहिए और रात को भी थोड़ा लिमिटर्डि खाना चाहिए और खाने में हम ज्याधा पटलस वेजेटेबल यानी ग्रीन वेजेटेबल जब्विशंहेदा और जरूरी है जो अन्पोज से वगेरा की चाने बहुत अच्छे रहते हैं भत ही बड़िया रहते हैं जो ज से स्विंस्ब्रक्राइब और पछीज मिलते हैं हैं पीसितीं मेंली जिसे था प्लस चा कलारों greedy बोलते हैं कि वेजटेरियन खाना सात्विक खाना रहते हैं यानि सात्विक फुड्ड यानि बिना नॉन्विच का फुड्ड को सात्विक फुड्ड बोलते हैं और ऐसे खाने से हमारी स्वभाव में भी सात्विक स्वभाव हो जाएंगे और नौर्ण में ज़्यादा खाने से बूलते हैं कि गुसा भी है, ऐसे गंदे, मतलब जलसी टाइप का भी फिलिंग्स होते हैं तो थोड़ा बहुत हमको साथविक खाना भी खाना चाहिए कभी कबर तो अवाइड कीजिये और उसकी जगापर ग्राम वगेरा यूस कीजिये ब्लैक चाना, ऐसे वाइड चाना, ये सब हैना चोले, ये सब चीज खाना चाहिए तो सभी को मेरे छोटी से भी अच्छा लगे करके सोच रही हूँ खाना ऐसे खाना चाहिए, खाना के ऐसे खाना चाहिए करके भी पताच लगे होंगे आप थोड़ी सी ट्राइ कीजिये ऐसे खाना खाने की आपका वेट भी मिनिमाईस होएंगे और आपको अच्छा भी फिल होएंगे जब बोडी में ज़्यादा खाना से भारी पड़ जाते हैं तब हमको अच्छा भी नहीं मैसूस होते हैं हमेशा बुटन सी और अनकमफर्टबल और है ना घबराट जैसी होती है थोड़ी खाना कम करके ऐसे वाला खाना खाने से बहुत अच्छा खुश और एकदम लाइट वेट और बोडी को भी एकदम लाइट फील होता है तो ट्राइ कीजिए जरूर आज के लिए इतना ही है थैंक्स पोर वाचिंग और विल सी सून एन नेक्स्ट वीडियो और सभी के लिए एक बीटिफल और वन्दरफूल देय तो ओल और इच वन आफ यू विल सी सून इन नेक्स वीडियो थैंक्स बाइबाई